Brought to you by Sensodent K.
अभी लेके आए Sensodent K, टूथ का करंट गॉन तो लाइफ का करंट ऑन।
आप ही के जी।
संतोष भाई साहब, अब ये बताइए हो क्या रहा है बिहार में? Twitter पर तो देख लिया, बयानबाजियों में देख लिया, बयानों के बीच के मतलब में समझ लिया, बीजेपी का केंद्रीय आला कमान जरा सी हिंट नहीं दे रहा है, बताइए।
देखिए अभी अभी देखिए आपकी अभी जस्ट आधे घंटे पहले तक मैं केसी त्यागी के साथ बैठा हुआ था, तीस वो लगभग तीस पैंतीस इंटरव्यू देख करके वो पूरी तरह से थक चुके थे और उन्होंने कहा कि दो लास्ट दो दिन के अंदर में उनकी दो बार नीतीश कुमार से मुलाकात हुई और even he could not make out, ये उनके वर्ड्स थे कि मैं, मैं कुछ पता नहीं लगा पाया कि क्या हो रहा है।
हाँ।
लेकिन आज जो रोहिणी आचार्य का ट्वीट आया उसके बाद से थोड़ा सा उनको हिले दिखे, तो उन्होंने ये संदेश दिया कि अब कुछ भी हो सकता है। अब मुझे जानकारी तो नहीं है, लेकिन बोला कि अब जो है ना ये तलखी बढ़ रही है जो कि अच्छा नहीं है। उन्होंने डिफेंड भी किया कि karpoori thakur के परिवारवाद के बारे में जो बोल रहे थे, उन्होंने एक संदर्भ में कहा जो कि एक रिकॉर्डेड है, ये बात भी सही है। मैंने चूंकि किताब लिखी है 1985 ने में रामजीवन सिंह बहुत बड़े नेता थे, उसमें उन्होंने मुझको शेयर किया था कि ramnath thakur का एक टिकट ये कंफर्म कर दिया था कि हम उनको लड़ाएंगे 85 के चुनाव में। तो कर्पूरी जी से शेयर किया कि हम एक लड़ा रहे रामनाथ, बोला कौन रामनाथ, तो आप अपना रामनाथ, तो बोला ऐसा करो ना तो रामनाथ को ही लड़ा लो, हम नहीं लड़ेंगे। तो ये कर्पूरी जी थे। फिर कर्पूरी जी ने तर्क दिया था इंदिरा गांधी का वंशवाद वंशवाद, मेरा वंशवाद वंशवाद नहीं, तो ये, ये उनका तर्क था। तो उसी संदर्भ में इस घटना का जिक्र तो नहीं किया, उन्होंने कहा कि वो परिवार के खिलाफ थे। फिर ramnath thakur को अपने बगल में बुला करके उन्होंने दिखाया, फिर बोला कि उनकी मृत्यु के बाद वो 88 में, और ये ramnath thakur ने भी मुझे कंफर्म किया था कि पिता, मेरी बहुत इच्छा थी, क्योंकि 71 से मैं काम कर रहा था उनके साथ, मैं पॉलिटिक्स बातें करीब से देखता था, चाहता था कि चुनाव लड़ूं, लेकिन मेरे पिताजी डेड अगेंस्ट थे। तो मेरा एक चैप्टर है रिग्रेट्स ऑफ रामनाथ, तो उसमें मैंने एक एक रिग्रेट उनका यही है कि भाई मुझको पॉलिटिक्स में नहीं आना था। दूसरा रिग्रेट ये है कि भाई जो पितौंझिया वाला जो घर है वो नहीं तोड़वाना चाहिए था। तो अब रही अब अभी के टेस्ट की बात, तो अभी मुझे लगा है कि आज के डेट में कह सकता हूं कि अभी ब्रिंक पर अलायंस टूटेगा नहीं टूटेगा, ये भी मैंने सुना कि राज्यपाल को कहा गया है कि आप यहीं रहिए, कहीं पटना से बाहर नहीं जाइएगा, ये सारी बातें। और आरजेडी के कैंप में खलबली है काफी। अब उनको लग रहा, उनको लगता है हम इनको जितना लॉन्ग रोप दे सकते थे, जो मिनिस्ट्री दे सकते थे, जो, जो उन्होंने कहा, अभी हाल में चंद्रशेखर को भी चेंज कर दिया, अब हम पर ठीकरा नहीं फूटना चाहिए। अगर सरकार जाए, सरकार जाए तो जाए, हमारा इसमें कोई दोष नहीं है, तो इनके कारण से जाएगा।